चलो उतारो कपड़े।
अरे ये क्या कर रहे हैं आप? मैं तो इंटरव्यू देने आई थी और ऐसे ये क्या कर रहे थे?
अरे यही तो इंटरव्यू है, हमारे पास नौकरी ऐसे नहीं मिलती। नौकरी के लिए ना पहले एक बार सोना पड़ता है हमारे साथ, फिर काम मिलता है।
छी, कितनी गंदी बात है ये। आप ऐसे नौकरी देते हो? मुझे पता होता तो मैं यहाँ कभी नहीं आती।
नौकरी? अरे नौकरी ऐसे नहीं मिलती आज के टाइम में। अरे मॉडल जमाना है, नौकरी के लिए ना पहले लड़की को इस बिस्तर पर सोना पड़ता है। और हाँ सुनो, तुम्हें क्या लगता है कि मुझे लड़कियों कमी है? हैं? बाहर बहुत सारी लड़की खड़ी हैं, अगर जब तक तुम मुझे खुश नहीं करोगी ना, मैं तुम्हें काम देने वाला नहीं हूँ। अब बोलो, तुम्हें नौकरी चाहिए या गेट से बाहर निकालूं?
देखो साहब, मुझे नौकरी की बहुत ज़रूरत है, मेरी मजबूरी का फ़ायदा मत उठाओ। मेरी माँ बीमार है, प्लीज़ मुझे ये नौकरी दे दो, बहुत ज़रूरत है मुझे इस नौकरी की, मैं ऐसा तो नहीं कर सकती।
तो मैंने कब मना किया है? अब तुम्हारी माँ बीमार है, मेरी माँ थोड़ी ना। अब तुम गरीब हो, मैं थोड़ी ना गरीब हूँ। भाई मेरा तो कुछ फ़ायदा होना चाहिए ना, है? मेरा क्या फ़ायदा? मैं तुम्हें नौकरी दूंगा, तुम मुझे खुश कर दोगी, मैं तुम्हें नौकरी दे दूंगा। और पाँच दस मिनट में जाता क्या है? और वैसे भी तुम बच्ची नहीं हो, तुम जवान लड़की हो, अपने बॉयफ्रेंड के साथ तो सब मस्ती चलती होगी।
नहीं, मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है और मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ। अगर तुम्हें नौकरी देनी है तो दो, वरना मैं चलती हूँ।
अरे सुनो तो सही, नौकरी के लिए किसने मना की है? पाँच मिनट की तो बात है। और हाँ, तुम्हें जानकारी के लिए एक बात बता दूं, ये तो हर लड़की कराती है, सबके साथ करता हूं मैं, बस पता नहीं क्यों तुम्हारी मर्जी नहीं है। और हाँ सुनो, एक बार देखो सोच के, नौकरी की बात है, अगर नौकरी मिल गई ना तो सोचो कितना पैसा कमाओगी, कहाँ धक्के खाओगी, दूसरी जगह भी यही डिमांड हो सकती है, फिर क्या करोगी तुम बोलो?
ये सब तो ठीक है, पर इसकी क्या गारंटी है ये सब करने के बाद तुम मुझे नौकरी दोगे?
अरे नौकरी के लिए ही तो मैंने कंपनी खोल रखी है, नौकरी क्यों नहीं दूंगा? पागल कहीं की, समझदार नहीं हो तुम भी।
नहीं नहीं, अगर मैंने ये सब कर लिया और आपने वीडियो बना ली तो पता है एमएमएस बनाकर लड़कियों को ब्लैकमेल करते हैं, और मेरे साथ ये सब हुआ तो फिर तो मैं कहीं मुंह दिखाने लायक ही नहीं रहूंगी।
तुम्हें मैं ब्लैकमेल लग रहा हूँ? हैं? मतलब मुझे कंपनी चलानी है, मुझे सब लोगों की वीडियो बनाकर वायरल करनी है, पागल हो गई हो? मैं तुम्हें काम दूंगा। और हाँ, अगर तुम इतनी हॉट नहीं होती ना तो मैं तुमसे डिमांड नहीं करता। अरे ये डिमांड तो किसी किसी लड़की से होती है, जैसे कि आप हो, और आपको काम करने की क्या ज़रूरत है, आप तो मेरी सेक्रेटरी बन के रहना, बस एक बार हाँ करो, बस एक बार हाँ और बेड पीछे पाँच मिनट के बाद ही तुम्हें मैं मालकिन बना दूंगा और तुम्हें एक्स्ट्रा पैसे भी काफ़ी दूंगा। पर दिलाने की बात है, मेरा ना दिल आ गया तुम पे। और दिल हमेशा याद रखना किसी किसी चीज़ पर आता है, तुम पर आया है। एक बार बस हाँ करो तुम, उसके बाद देखो तुम्हारी जिंदगी को रंगीन बना दूंगा। समझ रहे हो ना आप?
हाँ ठीक है, ठीक है, कर लो जो तुम्हें करना है, पर पर मुझे नौकरी मिलनी चाहिए।
अरे तुम तो बड़ी समझदार हो, बड़ी जल्दी मान गई। चलो इन्हें उधर रखो और करते हैं। और हाँ, तुम ना महारानी बन जाओगी पक्का, मालकिन।
नहीं,
क्या हुआ?
मैं ऐसे नहीं कर सकती। पता नहीं क्यों मेरा मन गवाही नहीं दे रहा कि मैं ये सब करूं और ऐसे नौकरी लूं। नहीं साहब, मुझे ऐसी नौकरी नहीं चाहिए, मैं चली जाती हूँ।
अरे सुनो, तुम्हें क्या लगा मैं इतना गंदा इंसान हूं? ये तुम्हारा इंटरव्यू चल रहा था, टेस्ट। सच्ची तुम इस टेस्ट में पास हो चुकी हो और तुम्हें नौकरी पक्की।
क्या आप मेरा टेस्ट ले रहे थे?
जी, और तुम उस टेस्ट में पक्की पास हो गई।
सच में?
ये तुम्हारा इंटरव्यू तो था। वो क्या है ना, दरअसल हमें एक ईमानदार लड़की की जरूरत है। जो भी हमारी कंपनी में आती है ना, वो बस उल्टा सीधा करके चली जाती है। मतलब लड़की चाहती है मेरे साथ सोने के लिए और पैसा हड़प के निकल जाती है। बट मैंने कभी ऐसा नहीं किया, इसीलिए मैं तुम्हारा टेस्ट ले रहा था कि हमारे ऑफिस में जो काम करेगी सेक्रेटरी का, तो वो लड़की इस लायक है या नहीं है। तो कैसा लगा तुम्हें?
सर अभी तो मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, लेकिन मेरा टेस्ट चल रहा था, मुझे नहीं पता था।
अरे
बट सर, मैं आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी।
अरे तुम क्या, कोई भी डर जाता। हमारा इंटरव्यू लेने का तरीका ही ऐसा है। तो आप वाकई एक अच्छी फैमिली से हो, अच्छी फैमिली से बिलोंग करते हो और मुझे इस बात को लेकर ना मैं बहुत खुश हूँ। और हाँ, एक बात बताऊँ, तुम्हारी सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये रहेगी।
पच्चीस हज़ार?
हाँ, और जैसे ही तुम हमारे ऑफिस में पुराने होते रहोगे वैसी सैलरी बढ़ जाएगी। तो अब कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है सर।
वैसे मैं ये सोच रहा हूँ, आपको मैंने इतने ऑफर दिए, आप बहकी क्यों नहीं?
नहीं सर, नौकरी करनी है तो ईमानदारी से करनी है। आप इतना विश्वास करेंगे हम मुझ पर, तभी तो अच्छा काम चलेगा।
वाह, ब्यूटीफुल। ठीक है, कल से आ जाना।
Thank you sir, thank you so much.
हाँ, जा सकती हो आप।